हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल टिप्स कुरू दोस्तो आपके एक्जाम्स के बारे में अभी तक सुप्रीम कोट की तरफ से किलियर नहीं हुआ था कि सेप्टेंबर में जो एक्जाम्स होंगे फाइनल एर के क्या उन्हें कंडेक्ट करवाया जाएगा या फिर नहीं करवाया जाएगा दोस्तो इसी बीच इग्णू की तरफ से एक और एक्जाम के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया तो दोस्तो इस notification के बारे में detail में चर्चा करेंगे इससे पहले दोस्तो आप से एक छोटी सी request अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लिजे subscribe करके पास में notification bell icon को प्रेस करना ना भूले सो दोस्तो इस नोटिफिकेशन को आज यहां पे 30 जुलाई को upload किया गया है दोस्तो यहां पे इस notification में जो 22 जुलाई को notification जारी किया गया था उसी notification को continuation में उसी के clarification के regarding points दे दिये गए दोस्तो जैसे कि 22 जुलाई को इगनू की तरफ से आपके सितंबर एक्जामनिशन के लिए जो notification निकाला गया था जिसमें यह बताया था कि जितने भी final year के students हैं उन सभी के सितंबर के first week से exam स्टार्ट कर दिये जाएंगे और जो भी non final year students हैं उन सभी के exam जुन से postpone करके December में conduct करवाय जाएंगे तो दोस्तो उसी को reference लेते हुए इस notification को यहाँ पे जारी किया गया है यहाँ पे दोस्तो किलियरली यह बताया गया है कि इगनू का जो पढ़ाई वाला system है odial उसमें आपको बिना किसी exam दिये अगली class में promote कर दिया जाता है जब आप अपना re-registration करवाते हैं वो आपका अगली class में admission हो जाता है इसलिए दोस्तो यहाँ पे यह mention किया गया है कि आप अगर अपने exams में pass होते हैं या नहीं होते आप अगर अपने exams attend करते हैं या नहीं करते बिना exams दिये या आप exams में fail हो जाते हैं तब भी दोस्तो आप अपनी अगली class में अपना admission करवा सकते हैं इसलिए दोस्तो इगनू की तरफ से यह decision लिया गया था कि जो भी non final year के students हैं उन सभी के exam डिसंबर में conduct करवाय जाएंगे इसी information को clear करने के लिए इगनू की तरफ से जो यह notification जारी किया गया है इसमें second point में यह बताया गया है कि इगनू के जितने भी under graduation वाले students हैं उन में स एक लाख 51,560 ऐसे student हैं जिनोंने बिना किसी exam दिये अपना अगली class में admission करवा लिया मतलब basically दोस्तों इन students ने अपना re-registration का process complete कर लिया इसके अलावा 14,196 post graduation के essay student है जिनोंने अपना re-registration complete करवा लिया जबकि जून 2020 वाले exam अभी तक conduct नहीं करवाएगे इसलिए दोस्तों आप सभी student को यह बताया जाता है कि आप अपना re-registration time पे करवा लिजे दोस्तों यहाँ पे third point में दिया गया है कि जब तक आप अपना credits complete नहीं कर लेंगे जब तक आप अपने courses में पास नहीं हो जाएंगे तब तक IGNU की तरफ से आपको आपकी degree, diploma या फिर certificate award नहीं किया जाएगा क्योंकि दोस्तों आप मेंसे काफी ऐसे student है जो की first year और second year वाले हैं basically जो भी non final year के student है वो इसी बात को लेकर protest कर रहे थे कि UGC की तरफ से जब ये guidance जारी कर दी गई कि जो भी intermediate year वाले students है उन सभी को उनके assignment के basis पे या internal assessment के basis पे promote कर देना चाहिए तो इसके लिए IGNU ने अपना पलड़ा साफ कर दिया कि IGNU के सभी student को अगली class में promote कर दिया गया है दोस्तों यहाँ पे fifth point में दिया गया है जो भी final year के students है उन सभी के लिए कि आपके exams सितमबर 2020 में conduct करवाए जाएंगे सिर्फ उनी subject के लिए जिनके लिए आपने अपना exam form fill up कर दिया अगर आपके कोई essay subject थे जिनमें आप पहले से fail होते आए हैं अगर आपने उनका भी exam form fill up किया है तो वो भी आपके अभी conduct करवाए जाएंगे basically first year और second year के अगर आपके कोई essay subject थे जिनमें आपके back आई थी तो वो भी आप सितमबर में दे सकते हैं दोस्तो point number six इस point में ये बताया गया है कि जितने भी students intermediate year semester वाले हैं उन सभी के exams December 2020 में conduct करवाए जाएंगे और December 2020 में उनके वही exam conduct करवाए जाएंगे जिनके लिए उन्होंने जून 2020 में अपना examination form fill up किया है उसके बाद में जो next exam होगा उनका वो जून 2021 में जून 2021 में conduct करवाए जाएगा तो दोस्तो ये था IGNU की तरफ से आपके exams के लिए एक नया notification दोस्तो आशा करता हूँ आपको ये information पसंद आई होगी दोस्तो आप चाहें तो इस notification को download भी कर सकते हैं डाउनलोड करने के लिए आप चाहें तो IGNU की website पे यहाँ पे news and announcements में इसका लिंक दिया हुआ है university examination time and examination June 2020 for final year and semesters student to be held in September 2020 clarification आप चाहें तो यहाँ से इस link को click करके और इसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर दोस्तो वीडियो के description में इसका link दे दिया जाएगा वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like कीजेगा अपने friends के साथ में facebook पे whatsapp groups में share कीजेगा आप अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे सबस्क्राइब करके पास में notification bell icon को प्रेस करना ना बूले Thank you friends, keep watching tips guru